अमेरिका और ईरान के बीच परमाणु जंग हो सकती है? ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान कर दिया है कि अगर ईरान मेरी हत्या करवा देता है तो ईरान अमेरिका तो अमेरिका ईरान का पूरी तरह से सफाया कर दे, उसे दुनिया के नक्शे से मिटा दे। आखिर ट्रंप ने ईरान को लेकर इतनी बड़ी धमकी क्यों दी, इसी पर देखिए ये रिपोर्ट।
His crimes is what they've done over four years and hiding.
अगर ट्रंप की हत्या हुई तो नक्शे से मिटेगा ईरान। क्या ऐसा संभव है कि अगर ईरान अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की हत्या करवा देता है तो अमेरिका ईरान को दुनिया के नक्शे से मिटा देगा? क्या इस दावे पर यकीन किया जा सकता है कि तेरह जुलाई दो हज़ार चौबीस दिन शनिवार को जिस तरह से ट्रंप की गोली मारकर हत्या करने की कोशिश की गई, उस खौफनाक साजिश के पीछे ईरान की खुफिया एजेंसियां थी? आखिर ट्रंप दुनिया को यह क्यों बता रहे हैं कि अगर मेरी हत्या होती है तो अमेरिका ईरान को पूरी तरह से तबाह और बर्बाद कर देगा? क्या अमेरिका और इजरायल मिलकर ईरान पर भीषण परमाणु हमला कर सकते हैं? ट्रंप की परमाणु वसीयत, ईरान पर आखिरी हमला। जानलेवा हमले के बाद से ट्रंप ईरान को लेकर बेहद आक्रामक हो चुके हैं। ट्रंप ने सोशल मीडिया पर जो बयान दिया है उसके बाद से पूरी दुनिया में हड़कंप मच गया है। जरा देखिए ट्रंप ने ईरान को लेकर क्या कहा। अगर वो राष्ट्रपति ट्रंप की हत्या करते हैं, जिसकी हमेशा संभावना है, तो मुझे उम्मीद है कि अमेरिका ईरान को मिटा देगा, उसे पृथ्वी से मिटा देगा। अगर ऐसा नहीं होता है तो अमेरिकी नेताओं को निर्भीक कायर माना जाएगा। ट्रंप का यह बयान नेतन्याहू के उस बयान के बाद आया है जिसमें नेतन्याहू ने ईरान पर सीधा निशाना साधते हुए वॉशिंगटन में अमेरिकी कांग्रेस को संबोधित करते हुए कहा था कि अमेरिका और इजरायल का सबसे बड़ा दुश्मन ईरान है। ईरान ही हमास, हूथी और हिजबुल्लाह से इजरायल और अमेरिकी ठिकानों पर हमले करवा रहा है। नेतन्याहू और ट्रंप के बयान में ईरान ही दुनिया का सबसे बड़ा दुश्मन है।
When Israel acts to prevent Iran from developing nuclear weapons, nuclear weapons that could destroy Israel and threaten every American city, every city that you come from, we're not only protecting ourselves, we're protecting you.
Social media truth पर ट्रंप के बयान के बाद से सवाल उठता है कि क्या ट्रंप के ऊपर ईरान का खौफ हावी हो गया है? क्या ट्रंप को लगता है कि पेंसिल्वेनिया में बीस साल के जिस हमलावर थॉमस मैथ्यू क्रूक्स ने गोली चलाई थी उसके पीछे ईरानी साजिश थी? दूसरी तस्वीर में यह समझने की कोशिश की जा रही है कि क्या ऐसा हो सकता है कि अगर ट्रंप की हत्या ईरान करवा देता है तो फिर अमेरिका ईरान को तबाह करने के लिए भीषण परमाणु हमले कर सकता है। क्या ट्रंप के बवाली बयान के आधार पर अमेरिका ऐसी कार्रवाई ईरान के ऊपर करने में सक्षम है, या फिर ईरान को तबाह करना अमेरिका के बस की बात नहीं है? अगर ट्रंप की हत्या हुई तो नक्शे से मिटेगा ईरान। डोनाल्ड ट्रंप पर इसलिए ईरान के बदले का खौफ मंडरा रहा है क्योंकि तीन जनवरी दो हज़ार बीस को ईरानी सेना के जनरल कासिम सुलेमानी की हत्या डोनाल्ड ट्रंप के आदेश पर की गई थी। उस वक्त डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के राष्ट्रपति थे। ईरान की राजधानी बगदाद में ट्रंप के आदेश पर ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी को अमेरिकी सेना ने ड्रोन से मिसाइलें दागकर मार डाला था। ईरान तब से ट्रंप की हत्या करने की साजिश में जुटा है, जिसकी वजह से ट्रंप बुरी तरह से घबराए हुए हैं। क्यों इजरायल ईरान के परमाणु अड्डों और संस्थानों को टारगेट करने जा रहा है? क्यों पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप अपने ऊपर हुए हमलों को ईरान से जोड़ रहे हैं? क्यों ट्रंप राष्ट्रपति चुनाव से पहले अमेरिकियों को मैसेज दे रहे हैं कि ईरान उनकी जान लेना चाहता है? लेकिन यह भी सच है कि ईरान को पृथ्वी से मिटा देने का ख्वाब देखने वाले ट्रंप कभी भी ईरान का विनाश नहीं कर पाएंगे। जरा इस एनिमेशन को देखिए। कुछ रिपोर्ट्स के दावों के मुताबिक ईरान ने तमाम प्रतिबंधों के बावजूद तीस गुना अत्यधिक संवर्धित यूरेनियम का भंडार जमा कर लिया है। ईरान ने हाई क्वालिटी का यूरेनियम इतनी ज्यादा मात्रा में इकट्ठा कर लिया है कि वो आराम से हर महीने दो से तीन परमाणु बम बना सकता है। इधर दूसरी तरफ अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन और जर्मनी मिलकर पूरी कोशिश में लगे हैं कि ईरान परमाणु बम ना बना सके। ईरान के जानकारों के मुताबिक अमेरिका समेत चार देश इस वक्त ईरान के खिलाफ साजिश करने में जुटे हैं ताकि ईरान की परमाणु क्षमता को बर्बाद किया जा सके। अमेरिका तो खुलेआम कह रहा है कि वो हर हाल में ईरान की एटमी ताकत को खत्म करेगा।
लेकिन अमेरिका और इजरायल के लिए ऐसा हमला करना ईरान पर आसान नहीं है। इस वक्त ईरान दुनिया में आत्मघाती ड्रोन बनाने में काफी आगे निकल चुका है। उसके पास हजारों की तादाद में बैलिस्टिक, क्रूज और हाइपरसोनिक मिसाइलें हैं, जिसमें से कई परमाणु बम से बहुत कम वक्त में लैस हो सकती हैं। इसी वजह से दावा किया जा रहा है कि ईरान के परमाणु फैसिलिटी पर हमला करना इजरायल के लिए इराक और सीरिया की तरह आसान नहीं होने वाला है। सबसे पहली बात, ईरानी परमाणु फैसिलिटी बिखरी हुई है और उनमें से कई पहाड़ियों में स्थित हैं। दूसरी बात यह कि इजरायल से ईरान के परमाणु स्थलों तक सीधी उड़ान के लिए भी हवा में ईंधन भरने या ईंधन भरने के लिए लैंड करने की आवश्यकता होगी। ईरान और इजरायल के बीच जॉर्डन, इराक और सऊदी अरब स्थित हैं, जिनमें से कोई भी इजरायली लड़ाकू विमानों को ना तो लैंडिंग की इजाजत देंगे और ना ही अपने आसमान से उड़ान भरने की मंजूरी देंगे। तीसरा ये कि इजरायल से ईरान के बीच की दूरी अठारह सौ किलोमीटर है, जहां पर इजरायली वायुसेना के लड़ाकू विमानों के लिए परमाणु ठिकानों पर हमला करना जरा भी आसान नहीं होगा। हालिया रिपोर्टों ने अमेरिका की नींदें उड़ा दी हैं। ईरान की परमाणु क्षमता को रोकने के लिए एक बार फिर से अमेरिका ने ईरान पर नए प्रतिबंध थोपे हैं। अब आप ये भी जान लीजिए कि क्यों अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन कह रहे हैं कि ईरान का परमाणु कार्यक्रम रोकने का हमारे पास अब आखिरी मौका ही बचा है। अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने कहा कि Iran International Atomic Energy Agency यानी आई ए ई ए के साथ सहयोग नहीं कर रहा है। इसके साथ ही ईरानी अधिकारी लगातार ऐसे बयान देते रहे हैं जिनमें वो परमाणु सिद्धांत में बदलाव करने की बात करते रहे हैं। इसी को देखते हुए ईरान पर प्रतिबंध लगा रहे हैं। ईरान को हर हाल में रोकेंगे। अमेरिका ईरान को परमाणु हथियार हासिल करने से रोकने के लिए लगातार कोशिशें करता रहेगा। एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि ईरान हर महीने पांच परमाणु बम बना सकता है। हम आपको बता दें कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय विशेषज्ञों ने चेतावनी दी थी कि ईरान अपने परमाणु संवर्धन की क्षमता को तीन से चार गुना अधिक बढ़ाने जा रहा है। इसके लिए वो चौदह सौ नए सेंट्रीफ्यूज अपने सबसे सुरक्षित परमाणु साइट फोर्डो में लगाने की तैयारी में था। परमाणु हथियारों के एक्सपर्ट और I S I S के अध्यक्ष डेविड अल्ब्राइट ने चेतावनी दी थी कि फोर्डो प्लांट में ईरान ने जबरदस्त परमाणु क्षमता हासिल कर ली है। अब वो एक महीने के भीतर ही पांच परमाणु बमों के लिए वेपन ग्रेड यूरेनियम का प्रोडक्शन कर सकता है। हम आपको बता दें कि ईरान के पास अत्यधिक संवर्धित यूरेनियम का भंडार अब जे सी पी ओ ए द्वारा तय की गई सीमा से तीस गुना अधिक है, जिसने ईरान को बेशुमार एटमी ताकत हासिल करने लायक बना दिया है। कुल मिलाकर अगर ट्रंप के बवाली बयान पर नजर डालें तो यह तय है कि चाहे अमेरिका हो या फिर इजरायल, वो कभी भी ईरान को दुनिया के नक्शे से मिटा नहीं पाएंगे।
और चलिए अभी के लिए स्पेशल रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही, और आप आगे देखिए मारो राजस्थान।